धर्म प्रेमी सज्जनों, विशेषकर यह विचार मैं आर्य कहलाने वालों से मुखातिब हूँ। आर्य कहलाने वालों को ये कहूँगा कि देखिए, अधर्म के काम को करने से उसका नतीजा क्या होता है, यह आज उजागर होने लगा है। मुझे तकलीफ़ इस बात से है कि ऋषिवर देव दयानंद के नाम से जो अनर्थ कार्य ये आर्य कहला करके कर रहे हैं, उससे मुझे तकलीफ़ है, वरना व्यक्तिगत कोई नुकसान मेरा नहीं पहुंचाया है या कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहा है, बल्कि मुझे तकलीफ़ इस बात से है कि मैं ऋषिवर देव दयानंद के विचारों को, मंतव्यों को जानकर, समझकर, पढ़कर अपने आचरण में उतारा हूँ और आज 41 वर्षों से उसी पे अमल करते हुए चल रहा हूँ। और हमें दिखाने वाले आर्य समाजी कहलाने वाले उस विचार के ख़िलाफ़ अगर चलेंगे तो मेरे लिए तकलीफ़ होगी या नहीं, ये तो स्वाभाविक बात है। इसीलिए मैं शुरू से बताता आया हूँ और ये पिछले 97 98 से ये मुहिम हमारा चला हुआ है। हमारे सम्मानीय आचार्य भद्रकाम वर्णी जी, जो ऋषि सिद्धांत रक्षिणी सभा के हम सब साथी रहे, ऋषि सिद्धांत रक्षिणी सभा बनी इसी काम के लिए थी। सीताराम आर्य जो जो आर्य मुनि बाद में बने हैं, ये बीड़ा उन्होंने उठाया हुआ था और ये ऋषि सिद्धांत रक्षिणी सभा के जन्मदाता वही थे। उन्होंने यही बीड़ा उठाया कि वैदिक सिद्धांत पर जो कुठाराघात कर रहे हैं, वैदिक सिद्धांत पर जो कुठाराघात करेंगे उसे हम सहन नहीं करेंगे, उसको उजागर करना, चाहे जितना बड़ा विद्वान अपने को कोई क्यों ना माने, क्यों ना कहे, उसका विरोध करना ऋषि सिद्धांत रक्षिणी सभा का मुख्य उद्देश्य रहेगा। बड़े ज़ोर और शोर से आचार्य भद्रकाम वर्णी जी के सहयोग से आचार्य भद्रकाम वर्णी जी उनके साथ लगे रहे और मैं भी उस सभा का मंत्री था। आचार्य भद्रकाम वर्णी जी ने लिखित चुनौती दी। आर्य सम्मेलन हो रहा था दिल्ली में ही, रामलीला मैदान में। उस सम्मेलन में 97 में ये पर्चा उन्होंने बांटी थी दुनिया वालों के सामने, विशेषकर आर्य लोगों को के सामने, आर्य कहलाने वालों के सामने, कि बहुकुंडीय यज वैदिक सिद्धांत विरुद्ध है, वेद पारायण यज वैदिक मंतव्यों के खिलाफ है, वैदिक मंतव्यों के विरुद्ध है। आज तो मैं अपने facebook page में भी दर्शा दिया हूँ, भाई भावेश मिर्जा ने पंडित युधिष्ठिर मीमांसक जी की विचार उठा करके पेस्ट किया था, मैं उसे कॉपी करके अपने पेज में लगा दिया हूँ। और ये जो काम कर रहे हैं बहुकुंडीय यज्ञ के नाम से, इस पर बहुकुंडीय यज्ञ अवैधिक है, इस पर मेरा शास्त्रार्थ भी हुआ आप सभी लोगों के सामने में। 10 दिसंबर 2023 ग्रेटर नोएडा सूरजपुर Arya Samaj में ये शास्त्रार्थ हुआ। और अब दुनिया देख रही है, जान रही है, समझ रही है कि अधर्म करने से उसका नतीजा भी अधर्म का ही होता है। जो विश्व वेद सम्मेलन के नाम से इलाहाबाद कहिए, प्रयाग कहिए, जो ये लोग चला रहे हैं, इनका नाम है सूची सदमुनि। और सूचिता इनमें ज़रा सा भी नहीं है। ये पांडे पहले है, बाद में कुछ और है। ये ब्राह्मणवाद का प्रचार करते हैं और कई ब्राह्मण इनके साथ लगे हुए, शुक्ला फुकला ये कई, और ये ब्राह्मणवाद का प्रचार करते हैं और दुनिया भर से, संपूर्ण विश्व के आंगन से पैसा एकत्र किया है ऐसे दो सौ एक कुंडी महायज्ञ के नाम से। और आज इस अधर्म को किस तरीके से उजागर हो रहा है वो वो आप लोग देखिए। मैं वहाँ का एक फ़ोटो, एक वीडियो आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ कि विश्व सम्मेलन के नाम से प्रचार तो किया गया, लेकिन वहाँ पर जनता ही नहीं है और ना यजकुंड है। एक दिन तो आठ यजकुंड को लगाते हुए देखा था। हमारे एक मित्र भाई दिनेश शास्त्री जी ने मुझे लिखा, पंडित जी ये दो सौ एक तो बोले थे, अब आठ में आ गए, थोड़ा सा प्रतीक्षा और करो, एक में आ जाएंगे। तो कई लोगों को मैंने बोला भी इस बात को कि भाई दिनेश जी हमारे मित्र हैं जो आस्पदा साई ट्रस्ट के कार्य को संभालते हैं। तो कहने का तात्पर्य मेरा ये है, ये दृश्य को देख करके ही आप लोग समझ जाएंगे कि किस तरीके से अधर्म होने से, अधर्म करने से उसका नतीजा हाथों हाथ मिलता है। ये सूची सत की सूचिता कहीं की भी नहीं है, सूचिता नाम की कोई चीज़ इसके अंदर में नहीं है। और इनको दीक्षा देने वाले भी नाम कौन सा चुना, कैसे चुना, कहाँ से चुना, ये पता नहीं।
और वो जबकि जानते थे पहले से कि ये ब्राह्मण है, ब्राह्मणवादी प्रचार करते हैं, और जिन्होंने सन्ना वानप्रस्थ की दीक्षा दी उनको भली भांति मालूम था, पता था, वो भी जानते थे, लेकिन तथापि सूची सत कर दिया उनको। और सूचिता उनमें नहीं है। क्या सूचिता है? तो देखिए ये वीडियो से ही आप लोगों को अभी पता चल जाएगा। मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। मैं विशेष करके आर्य जनों से ये कहूँगा कि ये वीडियो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वायरल कीजिए, सभी लोगों तक पहुँचाइए। जो ये बहुकुंडीय यज्ञ और शरद दुर्लभ यज्ञ और वेद पारायण यज्ञ के नाम से महिलाओं का, महिलाओं के सिर पर कलश रख करके जो ये घिनौनी कार्य किया है इन लोगों ने, उसका नतीजा ये सामने है। और मैं facebook page में लिखा हूँ कहाँ कहाँ इस घिनौनी कार्य को मैं देखा। सबसे पहले मैं देखा आचार्य स्वामी धर्मानंद जी के यहाँ उड़ीसा में। उसके बाद मैं देखा ये संजीव रूप बदायूं ज़िला में अपने गांव में किया था, जबकि मैं दूसरा दिन पहुंचा था, पहला दिन हो गया था ये, नहीं तो मेरे सामने अगर करता होता तो उसी समय ही वितंडा हो जाता। वो जानता था, इसलिए मुझे बाद में बुलाया। और उसके बाद मैं अभी अभी देखा इसी तेईस को ही ये एक ब्रह्मदान करके गुरुकुल खुला है खड़गपुर, बंगाल के मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट में, खड़गपुर के पास। वहाँ पर भी इसी तरीके से एक सन्यासी महिलाओं के सर पे कलश रख करके वो यात्रा निकाले थे। और ये आज ही अभी ये दिख रहा है जो प्रयागराज में हो रहा है। तो कैसा अनर्थ हुआ है, कैसा अनर्थ ये कर रहे हैं, इसे दुनिया वाले देखें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको वायरल करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं कि अधर्म करने से उसका नतीजा हाथों हाथ मिलेगा, जो आज सामने लोगों के उपस्थित हुए हैं। सब लोग इसको देखें, अच्छा से अच्छा ढंग से देखें और सब लोगों को औरों तक पहुंचाने का प्रयास करें। ये वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को शेयर करना चाहिए, सब्सक्राइब करना चाहिए, सब लोगों तक पहुंचाना चाहिए, विशेष करके जो आर्य कहते हैं अपने को। मैं तो आज के लेख में मैं ये दर्शा दिया, सारा दोष सार्वदेशिक सभा का है, क्योंकि सार्वदेशिक सभा का नियंत्रण कहीं पर भी नहीं है, नियंत्रण खो बैठे हैं। और इन्हें शिक्षा देने के लिए कोई Arya Samaj में जन्म भी नहीं लिया, ना जाना लेना चाहते हैं।
इसलिए मेरी सच्ची बात इन लोगों को अच्छी लगती नहीं है, ये सच्ची बातों को सहन करना नहीं चाहते, इसी में ये सब लगे हुए हैं। इसीलिए बंधुओं, आप लोग भी विचार करेंगे कि ऋषि दयानंद के मंतव्य को ये लोग कहाँ पहुँचाना चाहते हैं, ऋषि दयानंद के विचारधारा पर किस तरीके से पानी फेरना चाहते हैं, किस तरीके से कुठाराघात करना चाह रहे हैं। कुठाराघात करने चाहने वाली बात नहीं, कुठाराघात कर रहे हैं, कुठाराघात करने लगे हैं। ऋषि दयानंद के मंतव्यों पर पानी फेरने लगे हैं ये तथाकथित आर्य समाजी। इसीलिए तो मैंने बहुत पहले, कई वर्ष पहले तत्तू रोटा लिख, तत्तू रट्टू तोता लिख दिया था ये इन्हीं तथाकथित आर्य समाजियों को। तो आज आप लोगों के नज़र के सामने है, इसे देखिए। धन्यवाद के साथ Pandit Mahendra Pal Arya. वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए।
उसी प्रकार से माइक्रोबायोलॉजी पर हमने सारे केमिकल टेस्ट किए, तो उसमें सारे रिजल्ट हमको बहुत ही अद्भुत मिले। और इसीलिए ऋषियों ने हमारे साथ इस यज्ञ को सभी प्रकार से षोडश संस्कारों से लेकर अलग-अलग पर्व त्योहारों में इसलिए इसको जोड़े कि नित्य प्रति पंच महाभूतों का हम उपयोग ले रहे।